फ्रेंड्स, आज मैं सभी की फेवरेट, जो कि बच्चों को, बड़ों को, सबको बहुत पसंद होता है, देखकर पता चल रहा है ना, पानी पूरी यानी गोलगप्पे। गोलगप्पे का पानी, चटनी और गोलगप्पे में भरे जाने वाली फीलिंग और गोलगप्पे भी कितनी आसानी से हम तैयार कर सकते हैं, वो भी मैं इसको पूरी recipe में आपको दिखाऊंगी। फ्रेंड्स, लॉकडाउन चल रहा है, इस टाइम बाहर कुछ मिल नहीं रहा है, किसी का कुछ अच्छा खाने का मन कर रहा है तो बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स के साथ वही मज़ा आप घर में ले सकते हैं, क्योंकि हमें बिल्कुल शुद्ध खाना, अच्छा खाना खाना है। अब मन तो करता ही है कुछ चटपटा खाना है, कुछ खाना है, तो आप इसको बनाकर खा सकते हैं। Hello friends, welcome back meenus kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही स्पेशल गोलगप्पे के पानी की recipe और साथ में मैं गोलगप्पे की recipe शेयर करूँगी किस तरीके से हम बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आइए सबसे पहले हम पानी बनाकर तैयार करते हैं। हमें बना मैं कई तरीके से पानी बनाना बताऊंगी, आप जो सा मन करे वो बनाइएगा घर के सामान से इजीली। पुदीना चाहिए हमें तीन चार डंडियाँ, उसके पत्ते पत्ते हम साफ़ कर लेंगे और लगभग पचास ग्राम के करीब हम धनिया ले लेंगे और धनिया को हमें डंडी समेत ही कट करना है। पीछे से हल्का सा कट कर देंगे और डंडी समेत ही धनिया को हम रफली चॉप्ड कर लेंगे। धनिया, पुदीना। अब हमें हरी सब्जियों को कम से कम अच्छे पानी से, डूबते पानी में धोना चाहिए, क्योंकि इसमें बहुत मिट्टी होती है। तो रगड़ रगड़ के इसको अच्छे से तीन चार बार पानी बदलते हुए साफ़ कर लेंगे। हमें सिर्फ चटनी बनानी है, धनिया, पुदीना। अगर आपके पास घर में हरी चटनी बनी हुई रखी है तो उससे भी आसानी से बना सकते हैं, लेकिन मैं अब आपको बताती हूँ। देखिए, पुदीना, धनिया, हरी मिर्च, हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च जैसी आपको चाहिए। मैंने पाँच छः हरी मिर्च डाली है। इससे हम एक लीटर पानी बनाकर तैयार करेंगे, लेकिन इसमें मैं दो पानी बनाऊंगी, इसलिए मैं थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ। अदरक का टुकड़ा डालिए एक इंच। अब हम डाल रहे हैं दो चम्मच नमक। अब हम इसमें डालेंगे, पहले हम सब मसाले डाल लेते हैं। एक चम्मच अमचूर पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और एक चम्मच और, क्योंकि जीरे का फ्लेवर सबसे ज़्यादा मेन है, इसमें भुने हुए जीरे का ही पाउडर डालना है। अब हम डालेंगे चाट मसाला, एक चम्मच भर के चाट मसाला। और अब हम डालेंगे एक चम्मच, आपके पास कोई भी पाउडर, मेरे पास जैन शिकंजी मसाला है, आप इसमें जलजीरा पाउडर भी डाल सकते हैं या आपके पास pani puri मसाला हो वो भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हमने डाल दिया काला नमक। और अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप चाट मसाला ही दो चम्मच कर लीजिए। हमने इमली की चटनी भी बनानी है तो मैंने इमली भिगो रखी है, तो हम दो चम्मच इसमें इमली भी डाल देंगे। और चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, और आधी चम्मच हमने सौंफ पाउडर डाला है, इसका फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। अब थोड़ा सा पानी डाल के हमें इसको बढ़िया से चटनी बना लेनी है। देखिए चटनी हो गई रेडी, क्योंकि हमने इसमें मसाले पानी पूरी के हिसाब से डाले, जो हमें पानी बनाना है तो बहुत ज़्यादा मसाले हैं तो इसे हम चटनी के रूप में नहीं कर सकते, बस इसको हम ऐसे रख देंगे फ्रिज में। आप चार पाँच दिन तक इसको बनाकर यूज़ कर सकते हैं। जब आपको बनाना हो उतना पानी आप बना लीजिए। एक चम्मच डालें तो एक गिलास पानी बन जाएगा और आधा डालेंगे तो हम इसमें एक लीटर पानी बना सकते हैं। हरी चटनी तैयार। अब बनाते हैं इमली की चटनी। हमने 50 ग्राम इमली को रात भर गर्म पानी में भिगो दिया था। अब बिना बीज की इमली थी, इसको हमने बारीक से पीस लिया। इससे हम बनाएंगे मीठा पानी और इसमें जो गोलगप्पे के अंदर मीठी चटनी बनती है ना, वो भी बनेगी, दोनों काम करेगी ये। देखिए थोड़ा सा पानी डाल के हमने इमली पे, जितनी इमली थी उतना ही हमने आधा कप के करीब पानी डाल दिया। इसको अच्छे से हमने छान लिया। इसके जो रेशे होंगे थोड़ा सा पानी डाल के हम फिर से इसको अच्छे से निकाल लेंगे। इमली की चटनी तो आप बनाकर फ्रिज में रख सकते हैं, मैं आपको भी दिखाऊंगी किस तरीके से। बस मसालों का थोड़ा कम ज़्यादा होता है, वो हम बाद में भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब गैस पे हमने एक पैन में इमली चढ़ा दी और बराबर का हमने गुड़ डाल दिया, क्योंकि ये मीठी इमली बहुत खट्टी होती है तो मीठा करने के लिए हमें इसको बराबर से गुड़ डालते हैं। चौथाई चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच सौंफ पाउडर, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर, एक चम्मच और डालेंगे। भुने हुए जीरे का फ्लेवर तो बढ़िया आता ही है। थोड़ा सा काला नमक आधी चम्मच के करीब, एक चम्मच सफ़ेद नमक, एक चम्मच और, यानी दो चम्मच हमने वाइट नमक का यूज़ किया है। इसको मेल्ट करते जाएंगे, चलाते जाएंगे, गुड़ घुल जाए तब तक हमें इसे पकाना है। अब और मसाले ऐड कर लेते हैं। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच चाट मसाला, बिल्कुल ज़रा सी लाल मिर्च चौथाई चम्मच। अब आप सोचोगे तो वही इमली वाली चटनी बन रही है, दही बल्लों पे यूज़ होती है, सही में वही चटनी है ये, लेकिन बस थोड़े से मसाले एडजस्ट करने पड़ते हैं, वो हम बाद में भी कर सकते हैं। देखिए मेरे पास पहले दही बल्ले की चटनी बनाई थी मैंने, वो रखी हुई है। अगर आपके पास ये है तो आपको बनाने की ज़रूरत ही नहीं है, इसी से आप पानी बना सकते हैं। लेकिन अब इसका कलर देख रहे हैं, रेड था, थोड़ा सा मैं चुटकी भर कलर डालूंगी, रेड ऑरेंज कलर। आपकी मर्जी है, इसे कलर से अच्छा लगता है दिखने में, बहुत बढ़िया कलर आता है और पानी भी बिल्कुल बाजार जैसा बन जाता है। आपकी मर्जी है, आप अवॉइड करना चाहें तो कर सकते हैं। देखिए बहुत बढ़िया से बन रही है ना हमारी चटनी। अब इसको अच्छे से पकाने के बाद पाँच मिनट और बबल गुड़ मेल्ट हो गया है और पाँच मिनट हमने पका लिया है। देखिए पतली गाढ़ी एकदम परफेक्ट है। अब इसे ठंडा करने के बाद आप इसको फ्रिज में कम से कम दो महीने तक रख सकते हैं। इस मीठे पानी को आप जब मन करे तब बना सकते हैं। एक कलची से एक गिलास पानी और चार पाँच कलची से एक लीटर पानी बनाकर तैयार कर सकते हैं। हरी चटनी भी तैयार है और ये हमारी मीठी चटनी भी तैयार है, गोलगप्पे में काम आती है। तो दोनों चटनियों के साथ अब हम बाद में पानी बनाएंगे, इसको स्टोर करके रख सकते हैं। आलू और छोले अब तैयार कर लेते हैं। देखो कल मैंने छोले बनाए थे ना, recipe मैंने बोला था छोले शेयर करूँगी, तो इस तरीके से जब भी उबले हुए छोले हों तो रख लीजिए थोड़े से और जब मन करे आप बना सकते हैं। बॉइल्ड आलू है, इसको भी कट कर लेंगे हल्का बारीक बारीक बिल्कुल से। और अब इसको बनाने के लिए थोड़ा सा नमक एक चम्मच, आप देख लीजिए कितने आलू हैं आपके पास, टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिए। भुना हुआ जीरा, पानी पूरी और जो ये चाट पकौड़ियाँ होती है ना, इसमें भुने हुए जीरे का फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। थोड़ी सी लाल मिर्च डाली है, थोड़ा सा आधी चम्मच हमने चाट मसाला डाला है। बस नमक, मिर्च, जीरा और लाल मिर्च। इसको डालने के बाद इसको हल्का हल्का सा मैश कर लेंगे। कुछ दाने खड़े, कुछ मैश हुए, अंदर जब गोलगप्पे में भरते हैं बहुत स्वादिष्ट लगते हैं। और अगर पानी बहुत ज़्यादा तीखा ऑलरेडी है तो आप फीके भी डाल सकते हैं, वो भी अच्छे लगते हैं। लेकिन मैं थोड़े से मसालेदार बना रही हूँ आलू और छोले। ये हो गए हमारे आलू छोले तैयार। अगर छोले नहीं है तो खाली आलू भी डाल सकते हैं, चने भी डाल सकते हैं। अब देखिए, अभी मैं आपको, क्योंकि इतना काम सब नहीं करना चाहिए तो मैं पहले एक ऑप्शन दिखा रही हूँ। ये मार्केट में बने बनाए गोलगप्पे आते हैं। ऑयल को गर्म करेंगे, इन गोलगप्पे को हम फटाफट से कढ़ाई में डालेंगे। बनाने का झंझट भी नहीं, लेकिन मैं बना के भी आपको नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर दिखाऊंगी किस तरीके से हम बढ़िया गोलगप्पे बना सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे। लेकिन ये भी मार्केट से कम नहीं है। पैकेट ला के रखिए, जब आपका मन करे इन गोलगप्पे को बस हाई फ्लेम पे फटाफट से डालें, फिर थोड़ा स्लो करके इसको क्रिस्प करके देखिए क्या फूले फूले गोलगप्पे दिख रहे हैं, मज़ेदार। अब घर के बढ़िया से गोलगप्पे हो गए ना रेडी, आपको ज़्यादा मेहनत भी नहीं कर, करनी पड़ी। अब आप इसको ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं, किसी भी किराने की शॉप से मंगा सकते हैं। पैकेट वाले ही लाएंगे, मैं खुले मत लाइएगा, खुले ज़्यादा अच्छे नहीं होते, हमेशा पैकेट वाले लाएँ और बहुत बढ़िया से ये बनकर तैयार हो जाते हैं। घर में जब आपके मेहमान आए, पानी की चटनियाँ तैयार करके रखिए, आलू छोले होते ही हैं, गोलगप्पे तलिए और फटाफट से घर में पानी पूरी एकदम से तैयार है। अब किस बात की देर है, अब बनाते हैं हम पानी जितनी ज़रूरत होगी। देखिए चटनी डालते हैं हम, बड़ी चम्मच है टेबल स्पून, मैं डालती हूँ चार चम्मच चटनी और हमने एक लीटर डाल दिया पानी और इसको मिक्स करेंगे, इसको टेस्ट कर लेंगे। पहले हम इसमें आधे नींबू का रस डाल लेते हैं, खट्टा आपको जैसे डालना हो, आप बना रही हूँ खट्टा पानी, क्योंकि जितना नींबू आपको खट्टा पसंद हो उस हिसाब से आप पानी डाल लीजिए और मसाले टेस्ट कर लीजिए जैसा आपको लगे। उसको छान लेंगे, छानना बहुत ज़रूरी है। इसमें जो भी मसाले एक्स्ट्रा होंगे, जो मिर्च, हरी धनिए, जो भी डंडियाँ होंगी सब निकल जाएंगी। कलर आ गया ना, वही इसमें साथ में डाल देते हैं बूंदी। बिल्कुल बाज़ार जैसा हमारा पानी तैयार हुआ है और साथ में ठंडा ठंडा थोड़ा चाहिए तो एक दो आइस क्यूब डाल लेते हैं। बढ़िया से हो गया पानी तैयार। अब उसी वाले बाउल में तीन चम्मच हरी चटनी और डाल लेते हैं और अब हम इसको बनाएंगे हींग वाला पानी।
और अगर आपको लाल चटनी नहीं बनानी है तो आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं, इसको खट्टा मीठा पानी भी बना सकते हैं। अब वो आपके ऊपर आपको कैसे पानी यूज़ करना है। अब हमने इसमें डाल दी चौथाई चम्मच के करीब हींग, ऊपर से एक नींबू का रस। ये हो गया खट्टा चटाकेदार हींग वाला पानी। फ्रेंड्स, मैंने बोला था ना तीन तरह का पानी दिखाऊंगी, दो तरह का पानी हो गया, छान लिया। इसमें भी हम बूंदी और ऐसी आइस क्यूब डाल देंगे। छानने के बाद छनन निकल गई, थोड़ा सा पानी और डाल लेते हैं, थोड़ा सा मसाला में एक्स्ट्रा लग रहा है। एकदम से परफेक्ट हमारा हींग वाला पानी तैयार, खट्टा पानी तैयार। मैंने आपको बताया इसमें चीनी भी डाल सकते हैं आप, जो खट्टा वाला पानी है तो वो खट्टा मीठा हो जाएगा। अब हम प्योर मीठा पानी बनाएंगे जो मार्केट में मिलता है, इमली वाला मीठा पानी। अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच जो हमने इमली की चटनी बनाई थी। इसमें भी हम एक लीटर पानी डाल लेंगे। आ गया ना वही कलर, इसलिए मैंने कलर डाला था, बाकी आपकी मर्ज़ी है। अभी थोड़ी चटनी कम लगी, मैंने टेस्ट किया तो थोड़ा सा हम चटनी और डालेंगे और थोड़ा सा काला नमक, मसाले भी थोड़े से, क्योंकि मैंने कहा था ना बाद में हम एडजस्ट कर सकते हैं, ज़्यादा हो जाएंगे तो कम नहीं, कम वो भी कर सकते हैं, हम पानी ज़्यादा मिला सकते हैं। इसमें सारे ऑप्शन है हमारे पास। अब देखिए इस पानी को आपकी मर्जी है, थोड़ा सा खट्टा रखना है, थोड़ा सा मीठा रखना है, कितना ज़्यादा मीठा रखना है। फ्रेंड्स एक चीज़ और बताऊंगी, जो मीठा पानी है इसमें एक अमरूद पीस लीजिए साथ में, तो अमरूद वाला पानी बन जाएगा। पाइनएप्पल पीस लीजिए तो पाइनएप्पल वाला पानी बन जाएगा। जो भी फ्लेवर आपको चाहिए वो पानी आप बना सकते हैं ईजीली। अब देखिए पानी तैयार, छोले तैयार, चटनी देखिए वही वाली चटनी अंदर भरेंगे। अब एक गोलगप्पे को हम तोड़ते हैं। वाह बढ़िया, एकदम क्रिस्प। अब भरते हैं इसमें आलू छोले। अब ज़रूरत नहीं है ना बाहर, वो ठेले वाले भैया तो अब है नहीं, वो तो गए। अब आपका मन करे तो घर में इस तरीके से बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। एक बार लगेगा सब कुछ रेडी फ्रिज में होगा, जब आपको मन करे गोलगप्पे तलिए। इसको आप माइक्रोवेव भी कर सकते हैं, अगर फ्राई नहीं करना चाहते तो माइक्रोवेव में भी एक मिनट में फूल जाता है। ये डालेंगे और फूल जाएंगे। तो बहुत बढ़िया से चटाकेदार मज़ेदार एकदम से बढ़िया क्रिस्प हमारे गोलगप्पे तैयार है। तो फ्रेंड्स मैं बहुत जल्द आपके संग गोलगप्पे की recipe शेयर करूंगी। एकदम से फूले फूले घर में कैसे बनाए गोलगप्पे जल्दी शेयर करूंगी। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।